नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों हम बात करेंगे Tula rashi वाले जातकों के लिए 11 जुलाई शनिवार का दिन कैसा रहेगा। व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे। आपको बताएंगे आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहने वाला है, किस प्रकार के कार्य को करना आपके लिए शुभ साबित होगा, किस प्रकार से समाज में आप अपनी अलग से भी अलग पहचान बना सकते हैं, समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले किस प्रकार से आपकी इज्जत कर सकते हैं। आपको बताएंगे किस प्रकार से आप अपने कर्जों से छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं, पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियों से किस प्रकार और कब तक आपको छुटकारा प्राप्त हो सकता है और आप अपने जीवन में किस प्रकार से सकारात्मक परिणामों को प्राप्त करके अपने आर्थिक तंगियों से छुटकारा प्राप्त करते हुए अपने पैसों से जुड़ी जितनी भी जो भी प्रकार की समस्याएं हैं उनसे छुटकारा प्राप्त करेंगे। आपके घर में किस प्रकार से धन दौलत की प्राप्ति होंगे और किस प्रकार से आपके घर में जो पारिवारिक कलेश चल रहे हैं उनसे आपको कब तक और किस प्रकार छुटकारा प्राप्त होंगे, इन सभी के बारे में आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले माता रानी के सच्चे भक्तों से हमारी विनती है कि आप कमेंट बॉक्स में माता रानी का जयकारा जय माता दी अवश्य लिखें। माता रानी आज के दिन आपके जीवन में चार बड़े संकेत आपको प्रदान करवाने वाली हैं, जिनके कारण आपके जीवन यानी Tula rashi वाले जातकों के जीवन और जिंदगी की रूपरेखा में काफी बड़ा परिवर्तन होगा, काफी बड़े शुभ समाचार की प्राप्ति भी आप कर सकते हैं। इसलिए वीडियो को पूरा अवश्य देखें। यह वीडियो Tula rashi वाले जातकों के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट, बेहद ही खास, बेहद ही महत्वपूर्ण रहेगा। इसलिए वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आपको सारी जानकारियां प्राप्त हो सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि Tula rashi वाले जातकों के लिए आज का दिन काफी शुभ रहेगा, आज का दिन काफी लाभकारी रहेगा। आपके वर्चस्व में बढ़ोतरी होंगे, आप अपने धन दौलत में इजाफा कर सकते हैं और अपने ऐश्वर्य में बढ़ोतरी कर सकते हैं। आपके क्रियाकलाप आपके जीवन में माता रानी की कृपा से आपको लाभ की अवश्य प्राप्ति होंगे। माता रानी आपके समस्त समस्याओं का समाधान करने वाली हैं। जो लोग अविवाहित हैं, अविवाहितों को माता रानी की कृपा से विवाह का प्रस्ताव प्राप्त हो सकता है। आज के दिन आपको मिश्रित परिणाम अवश्य प्राप्त होंगे। आप अपने कार्यक्षेत्र में काफी अच्छा सफलता को प्राप्त कर सकते हैं और अपने योजनाओं को पूरा कर सकते हैं। माता रानी की कृपा से आपको लाभ की प्राप्ति होंगे, आपकी इच्छाओं की पूरी हो सकती हैं और आपकी अधूरी इच्छाएं अवश्य पूरी होंगे। व्यावसायिक संदर्भ में महत्वाकांक्षी योजनाओं की शुरुआत कर सकते हैं और आप उच्च अध्ययन या प्रवेश के लिए या किसी अच्छे संस्थान में आप दाखिला के लिए प्रयास कर सकते हैं। मित्रों, Tula rashi वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि माता रानी की कृपा से आपके कष्ट और आपके समस्याओं का समाधान आप प्राप्त कर सकते हैं। आज आपकी अधिकांश योजनाएं क्रियान्वित होंगी, आपका ध्यान केंद्रित रहेगा, आप काफी परिश्रमी बनेंगे और परिश्रम के अनुरूप आप अपने क्रियाकलाप।
Tula rashi वाले जातकों को अपनी योजनाओं को सफल बनाने के लिए अपने सहकर्मियों का सहयोग भी प्राप्त हो सकता है। आपके सहकर्मी का अधिकतम समर्थन भी पाने के लिए आप अपने बातचीत को आगे बढ़ा सकते हैं। व्यापारी वर्ग अपने फर्क सोच के लिए प्रशंसा एवं सम्मान के पात्र बने रहेंगे। आर्थिक रूप से आप काफी सुरक्षित महसूस कर सकते हैं और आप संपत्ति या संप्रेषण में निवेश कर सकते हैं। आप अपने धन दौलत को बढ़ाने के लिए अपने बुद्धि विकास और अपने कार्यक्षेत्र में अनुकूल परिणामों की प्राप्ति कर सकते हैं। छोटी यात्राएं और पारिवारिक छुट्टी के लिए आपका यह अवधि काफी अच्छा रहेगा। परिवार के साथ भी बिताया गया समय अपेक्षा से अधिक आनंदमय हो सकता है। सामाजिक रूप से आप काफी सक्रिय रहेंगे। अगर आप अविवाहित हैं तो आपको शादी करने का विचार आपके मन में आ सकता है। शादी के प्रस्ताव प्राप्त कर सकते हैं। व्यावसायिक संदर्भ में आपको कई मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है और आपको अपने चीजों को समय पर ढंग से चीजों को पूरा करने में आपको पहले से ज्यादा अतिरिक्त प्रयास भी करने होंगे। माता रानी की कृपा से आज के दिन आपके कामकाज अवश्य पूरे होंगे, परंतु जल्दबाजी में आप कोई निर्णय न लें तथा माता रानी की कृपा से जोखिम भरे उपक्रमों से आपको बचे रहने की कोशिश करनी होंगी, क्योंकि आपके उपक्रम आपके जीवन में थोड़ा सा आपको प्रतिकूल स्थितियों को दिखा सकते हैं। आपका स्वास्थ्य आपको थोड़ा परेशान कर सकता है, इसलिए व्यायाम करें, एक्सरसाइज करें और अपने खाने पीने को चीजों पर ध्यान दें और सही समय पर आपको खाना अवश्य ही खाना चाहिए। यात्राएं सार्थक रहेंगी। मित्र और शुभचिंतक आपका भरपूर समर्थन भी कर सकते हैं। आपके शुभचिंतक आपके हर एक कार्य में आपकी सहायता करेंगे। बच्चे आपके जीवन में खुशियां ला सकते हैं। अचानक से मौद्रिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं और आपको मौद्रिक लाभ आपकी बचत का एक हिस्सा बन सकते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि माता रानी की कृपा से Tula rashi वाले जातकों का आज भाग्य आपके साथ देगा। आप प्रभावशाली लोगों से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। आप एक नए साझेदारी में प्रवेश कर सकते हैं। आप अपने व्यापार व्यवसाय में नई उपलब्धियों को हासिल कर सकते हैं, जो आने वाले समय में Tula rashi वाले जातकों के लिए माता रानी की कृपा से लाभ को बढ़ा सकता है। अगर आप काम के लिए विदेश जाना चाहते हैं तो आप अपने प्रयासों को आगे बढ़ा सकते हैं। माता रानी आपके प्रयास अवश्य सफल करेंगे तथा आपके विदेश जाने का सपना भी साकार हो सकता है। वित्तीय मामले आसानी से आगे बढ़ेंगे, परंतु प्रतिबंधों की गतिविधियां आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। ऐसे में माता रानी का ध्यान करना आपके लिए काफी आवश्यक रहेंगे। पारिवारिक जीवन भी आपका आनंदमय रहेगा। आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ तीर्थ यात्रा पर जा सकते हैं। माता रानी आपके समस्त समस्याओं का समाधान करने वाली हैं तथा यह जो तीर्थ यात्राएं होंगे यह एक मनोरंजक यात्राएं होंगी। इनसे आपको मानसिक सुकून और शांति की प्राप्ति होंगे। माता रानी की कृपा से आपके कष्ट अवश्य ही दूर होंगे। यह समय खुद को स्थापित करने के लिए Tula rashi वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि बाधाएं और मुश्किलें भी अब दूर होने लगेंगी। माता रानी की कृपा से सोचने के बजाय आप अपने काम पर अधिक ध्यान केंद्रित करके रखने की कोशिश करें। स्थितियां धीरे धीरे आपके पक्ष में होती हुई दिखाई दे रही हैं। आप अपनी बुद्धि और अपने कौशल से अपने प्रतिद्वंदों से आगे निकल सकते हैं। आप अपनी बुद्धि का उपयोग अपने कार्य क्षेत्र में कर सकते हैं। आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। आप राजनीतिक गतिविधियों के प्रति आकर्षित होंगे और आपको कुछ नई जिम्मेदारियां भी प्राप्त हो सकती हैं। माता रानी की कृपा से व्यवसाय विस्तार के लिए आपका समय काफी अच्छा रहेगा। वित्तीय स्थितियों में आपका सुधार अवश्य होंगे, लेकिन अनावश्यक खर्च आपके बजट को बिगाड़ सकता है। आप परिवार और दोस्तों का समर्थन पाने के लिए काफी ज्यादा प्रयास कर सकते हैं। आपको दोस्तों का सहयोग न मिलने के कारण, समर्थन न मिलने के कारण आप थोड़े परेशान अवश्य होंगे। ऐसे में थोड़ा सा धैर्य रखें। आपको जल्दी ही घर में किसी नए सदस्य के आने के बारे में अच्छा समाचार माता रानी की कृपा से प्राप्त हो सकता है। आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगे। आपके जीवन साथी के साथ आपके रिश्तों में भी काफी सुधार होंगे तथा आपका जीवन साथी आपके हर एक कार्य में भरपूर सहयोग करने वाली हैं। आपके घर में कोई शुभ कार्य संपन्न हो सकता है तथा आपको माता रानी की कृपा से विवाह के बेहतरीन प्रस्ताव प्राप्त हो सकते हैं। अगर आप विदेश यात्रा के बारे में सोच रहे हैं तो आपका समय बहुत ही उत्तम रहेगा। आपके खर्चों में भी थोड़ी सी बढ़ोतरी देखी जा सकती है, परंतु पैसा आप बर्बाद न करें। आपको अपने पैसों को बचाने का प्रयास करने होंगे और प्रेम संबंधों में बात का बतंगड़ न बनाएं और अहंकार से बचने का प्रयास आप अवश्य करें। माता रानी की कृपा से आप अपने व्यवहार में परिवर्तन कर सकते हैं। आप में से कुछ लोगों का स्वास्थ्य थोड़ा सा नरम गरम हो सकता है, ऐसे में थोड़ा सा धैर्य रखें। प्रेम संबंधों के लिए आपका समय काफी उपयुक्त रहेगा तथा भावनाओं में न बहें और किसी पर भी इतना भरोसा न करें कि आगे चलकर आपके लिए वो मुसीबत बन जाए। इसलिए आपको थोड़ा सा धैर्य रखने होंगे। धैर्य और संयम के साथ आप अपने कार्यों में निरंतरता बनाए रखने की अवश्य कोशिश करें। नए और बड़े निवेशों से आपको बचने का प्रयास अवश्य करने होंगे। माता रानी की कृपा से आपके वैवाहिक जीवन में जो भी परेशानियां चल रही हैं वो दूर हो सकती हैं और आप अपने स्वयं विवेक का कार्य करते हुए आप अपने संबंधों को बेहतर कर सकते हैं। आप अपने क्रोध में आकर संबंधों को खराब न करें। क्रोध को विशेष रूप से पालने की कोशिश करें। आज के दिन आपको अपने जीवन साथी या सहयोगियों का साथ काफी ज्यादा मिल सकता है। इसके कारण आप अपने निष्कर्षों तक पहुंच पाने में काफी सक्षम होंगे तथा आपकी स्थितियां आपको मानसिक उलझनों से और तनावों से दूर करने में आपकी सहायता कर सकती हैं। ऐसे में आपका समय बेहतर साबित होंगे तथा माता रानी की कृपा से आपकी कमजोरियां दूर हो सकती हैं। आर्थिक पक्ष भी आपका यथावत बना रहेगा और आपको अपने स्वास्थ्य के मोर्चों पर भी कुछ मामूली परेशानियां अवश्य होंगी, परंतु आप अपने बुद्धि और विवेक का उपयोग करके माता रानी का सहयोग पा अपने कार्यों को पूरा कर सकते हैं। माता रानी की कृपा से यह एक मिश्रित परिणामदायक दिन हो सकता है, लेकिन व्यापक स्तर पर चीजें आपके पक्ष में रहेंगी। कार्यस्थल पर बाधाएं और कठिनाइयों का सामना भी आपको करना पड़ सकता है। ऐसे में आपके खर्चों में थोड़ी सी बढ़ोतरी भी देखी जा सकती है। आपको एक नया दृष्टिकोण अपनाना होगा। वांछित परिणामों के लिए आपको कड़ी मेहनत करनी होगी। यदि यात्राएं आवश्यक हैं तो आप अपने महत्वपूर्ण सामान की देखभाल अवश्य करें, क्योंकि कुछ नुकसान होने की संभावना दिख रही है। अगर आप अपने बच्चों या नौकरी या शादी को लेकर चिंतित हैं तो अब आपका समय माता रानी की कृपा से पक्ष में बना रहेगा। आपको समय समय पर दोस्तों की मदद मिलती रहेंगे। आपके दोस्त भी आपके लिए काफी मददगार साबित होंगे। माता रानी की कृपा से आज परिणाम आपके पक्ष में होंगे। आप भावनात्मक रूप से थोड़ा सा अलग थलग महसूस कर सकते हैं। इनसे आपको पार पाने के लिए अपने मुद्दों पर काम करने की आवश्यकता रहेंगे। आर्थिक रूप से आप काफी सुरक्षित रहेंगे, लेकिन खर्चों का दबाव आप पर अधिक हो सकता है। आत्मविश्वास के साथ काम करना जारी रखें। परिवार में सद्भाव स्थापित रहेगा। बच्चे भी आप पर काफी गर्व कर सकते हैं। निर्यात और आयात से जुड़े लोगों को यात्राएं करने होंगे, जो कि आपके लिए काफी शुभ साबित होगा। मित्रों, Tula rashi वाले जातकों के लिए यह समय काफी शुभ है। आपके लिए काफी ज्यादा आकर्षक साबित हो सकते हैं। आपके वर्चस्व में बढ़ोतरी हो सकती है। आपके धन दौलत में इजाफा होगा। माता रानी की कृपा से आपके सुख साधनों में अवश्य बढ़ोतरी होंगे। आपके सारे कार्य इच्छा के अनुसार पूरे होंगे। आपका दिन बेहतर बने, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी।